20 अप्रैल यानी हिटलर का राष्ट्रदिन पूरे देश में एक निषेध तौर पर निषेध के तौर पर मनाया जाता है और इस सिलसिले में यहाँ के काकड़े जी जो है वो हमारे साथ में बातचीत के लिए है कि वो भी एक जो केंद्र सरकार की जो नीति है उनके खिलाफ एक बीस अप्रैल को एक बड़े तौर पर एक निषेध दिन मनाने के लिए तैयारी कर रहे हैं किसान ब्रिगेड के काकड़े जी। काकड़े जी, आपने 20 अप्रैल को ही क्यों चुना?
20 अप्रैल उन्नीस को हिटलर का जिस दिन जन्मदिन था, उस दिन उन्होंने राष्ट्र दिवस मनाया था। अब ये राष्ट्रभक्तों की सरकार है और राष्ट्रभक्तों की सरकार को राष्ट्र दिन के ऊपर ही उनको समझ जाना चाहिए, बताना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि नोटबंदी से लेके कोरोना तक जितनी अनियमितता हुई है, जिससे कारण हमारे देश में पंद्रह करोड़ बेरोजगार हो गए। लोग रास्ते से चलते हुए मर गए। हम लोग रास्ते से चल रहे थे और हम ऊपर से फूल बरसा रहे थे, उनके ऊपर हेलीकॉप्टर से फूल बरसा रहे थे। लोग मरे हुए कुत्ते खाने के लिए बाध्य हो रहे थे और हमारे नेता थाली और ताली बजाने के लिए उनको प्रोत्साहित कर रहे थे। तो ऐसी अनियमितता वाली सरकार जिनके कारण ये हुआ है, वो आज के तारीख में जब मौत का उत्सव चल रहा है चारों तरफ, एक तरफ कुंभ का उत्सव चल रहा है, एक तरफ मौत का उत्सव चल रहा है, और अगर कोई प्रधानमंत्री मौत का उत्सव मना सकता है तो जनता को यह अधिकार है कि वो इसका बेरोजगारी का भी उत्सव मनाए, क्योंकि हमारा देश उत्सव प्रिय देश है। इस देश में हर चीज़ का उत्सव होता है। प्रधानमंत्री ने बोल दिया तो कोरोना के मौत का भी उत्सव हम मना रहे हैं। इतने लोगों के साथ में ये बेरोजगारी का भी उत्सव हम मनाएं, क्योंकि आज के तारीख में आप देख लीजिए कि हम जब लॉकडाउन हुआ था तो कहाँ भागे थे हमारे सारे मजदूर और मेहनत कश लोग? गांव के तरफ भागे थे। जिस गांव को गाली दे के वो गए थे कि गांव में कुछ नहीं रखा है, गांव में कुछ हमारा प्रोग्रेस नहीं हो सकता है, ऐसा बोल के जो गांव से निकले थे, आश्रय स्थल उनका अंतिम क्या था? गांव था, क्योंकि वो उनका घोंसला था, घोंसला है। हमारे देश गांव में बसता है ऐसी नहीं बोला जाता है, क्योंकि संकट की घड़ी में हर आदमी घोंसले के तरफ लौटता है और वो घोंसला उजाड़ने का भी काम ये मोदी सरकार कर रही है। तीन कानूनों के अंतर्गत वो घोंसले उखड़ेंगे। तो मोदी नहीं चाहता है ना कि आपका घोंसला भी जिंदा रहे, आप भी जिंदा रहो, आपका रोजगार भी जिंदा रहे, क्योंकि वही फाइंड our nationhood नाम की जो किताब गोलवलकर ने लिखी थी, जो बाबा सावरकर की किताब है, उसमें उन्होंने लिखा है स्पष्ट तौर पे कि जब तक देश की 95% जनता हैंड टू माउथ नहीं होगी, जब तक यहाँ कट्टर हिंदुत्व की विचारधारा लागू नहीं हो सकती है। हमारी सुषमा जी एक्सपायर्ड हो गई बेचारी, उन्होंने 2013 में पार्लियामेंट में भाषण दिया था कि इस देश में जो गरीबी रेखा से नीचे है 27 प्रतिशत लोग नहीं है 31 प्रतिशत से ज़्यादा लोग गरीबी रेखा से नीचे है। मोदी जी ने कोरोना काल में कबूल कर लिया कि पचासी करोड़ लोग हम अगर अनाज दे तो खाने के लायकियत के बचे हैं। मतलब पैंसठ प्रतिशत लोग छः साल में हमने गरीबी रेखा से नीचे ढकेल दिए हैं। अब तीस प्रतिशत बचे हैं नाइन्टी फाइव प्रतिशत हो जाएँगे तो हमारे देश में कट्टर हिंदुत्व आने वाला है। इसके विरोध में हम बेरोजगारी दिवस मना रहे हैं।
पंद्रह करोड़ जो लोग हैं जो कोरोना के चपेट में आकर बेरोजगार हुए हैं, लेकिन इसका आंकड़ा जो है अभी बीच में ही इकोनॉमिक टाइम्स ने दिया था कि इसका आंकड़ा जो है वो पैंतीस हज़ार करोड़ तक पहुंच चुका है। उसमें सारे पैंतीस करोड़ पैंतीस करोड़ तक पहुंच चुका है, लेकिन इसमें सारे लेबर्स है, टेक्निकल है, नॉन टेक्निकल सारा है। तो ये जो बेरोजगारी का जो सिलसिला है लगातार बढ़ते जा रहा है, लेकिन गवर्नमेंट इसको लेकर कुछ इनिशिएटिव नहीं ले रही है, कुछ नए सेक्टर्स को रिफॉर्म नहीं कर रही है। आपको क्या लगता है कि ये डिसीजन मेकिंग में ये सरकार कहीं ना कहीं ये है बैकफुट पे है?
ये बराती घोड़ों की सरकार है, संघी बराती घोड़े हैं, उनके दोनों तरफ ब्लिंड्स लगे होते हैं। ये दुनिया को 60 डिग्री में देखते हैं, दुनिया एक्चुअल 360 डिग्री में है। तो इनको समझ में नहीं आता, इनका अर्थशास्त्र, उनका राज्यशास्त्र, उनका समाजशास्त्र ये 60 डिग्री में चलता है। और वो 60 डिग्री है जो उन्होंने बताया है वही फाइंड our nationhood में, और उनका जो पहला किताब है उसमें जो बंच ऑफ थॉट्स उसमें जो बताया है वही इनका राष्ट्र है। उससे ज़्यादा इनको राष्ट्र समझ में नहीं आता, ना इनको समाज समझ में आता, ना इनको धर्म समझ में आता है। तो ऐसे लोगों से क्या अपेक्षा करोगे?
देश में तीनों कृषि कानून जो है वो मोदी सरकार लाने की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन इस पर नहीं, इस पर लेकिन लेकिन बने हैं, लेकिन इस पर अभी तक कोई कॉमन कंसेंसस नहीं हुए हैं।
ला दिया है, तैयार नहीं, कानून बन गए।
किसान लेकिन इसको लेकर जिस तरह से अवेयर होने चाहिए थे पूरे देश में और एक मास मूवमेंट तैयार होनी चाहिए थी, वो अभी तक हुई नहीं। केवल पंजाब, हरियाणा या उत्तर प्रदेश के कुछ सीमावर्ती जो इलाके हैं उसी के किसान दिल्ली में प्रोटेस्ट कर रहे हैं। आपको लग रहा है कि मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र है, बाकी सारे जो स्टेट है, उस वहाँ के किसान बड़े पैमाने पर मास मूवमेंट के लिए आने चाहिए और नहीं आ रहे, तो इसका क्या वजह है?
इसका कारण है हम विरोधी पार्टी के लोग और किसान नेता, हम सजग नहीं कर सके किसानों को, जिनके ऊपर डायरेक्ट एमएसपी का और सरकारी परचेसिंग का प्रभाव हुआ है वो इस आंदोलन में है। मगर जिनका अभी होने वाला है दूसरे और तीसरे और तीनों कानूनों के माध्यम से जिनकी लूट होने वाली है, उनको अभी पता नहीं चला। जैसे हमें पता नहीं चला था कि एजुकेशन में जो बदलाव किया है उससे हमारे 95 प्रतिशत बच्चे नहीं पढ़ेंगे। जो लेबर कानून में बदलाव किया है, अब लेबर बंधुआ मजदूर के सिवाय कुछ नहीं बचा है। तो ये जो होता है जिस वक्त जैसे ही प्राइवेटाइजेशन शुरू हो गया था तो आपको पता होगा कि हाँ भाई बेल बेल नहीं है, गेल नहीं है, सेल नहीं है, रेल नहीं है, सबको प्राइवेटाइज कर दिया। इसका क्या महत्व है ये आपको पता है। इसमें रिजर्वेशन मिलता है, इसमें सुविधा मिलती है, इसका सरकारी नियंत्रण होता है, सरकारी नौकरियाँ मिलती है, वो सब समाप्त करने के लिए इन्होंने किया है। क्योंकि फिर मैं उसी पे आता हूँ, 95 प्रतिशत जनता जब तक हैंड टू माउथ नहीं होगी इस देश में कट्टर हिंदुत्व नहीं आएगा, ये इनकी विचारधारा है।
लेकिन मोदी सरकार का कहना है कि जितने सारे पब्लिक सेक्टर्स है तो वो सरकार का काम है आ, सरकार का काम एक्चुअली कंपनी को चलाना नहीं है। सरकार जो है वो उद्यमी जो है उद्यमी को चलाना है। सरकार केवल जो है उसको प्रमोट कर रही कर सकती है। जितने सारे पब्लिक सेक्टर्स है चाहे गेल हो चाहे इंडियन ऑयल हो सारे अभी सरकार बेचने को लेकर उनकी बैंकिंग सेक्टर हो सारा बेचने की तैयारी कर रही है। इसके पीछे की वजह मोदी सरकार ये बता रहा है कि सरकार का काम जो है वो किसी कंपनी को चलाना नहीं है क्योंकि कंपनी को प्रमोट करना है जिसके कारण एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो पाए। आपको क्या लगता है कि ये पॉलिसीज़ कितनी हद तक सही है और क्या डैमेज कर सकती है इंडियन इकोनॉमी को?
देखो, प्रमोट करने के लिए किसको कर रहे तो दो तीन इंडस्ट्रियलिस्ट ही कर रहे, दस इंडस्ट्री इंडस्ट्रियलिस्ट से ज़्यादा नहीं कर रहे। जिस अडानी को एयरपोर्ट दे दिए उसके पास में कोई एक्सपीरियंस न होते हुए दस एयरपोर्ट दे दिए जिसके ऊपर निगेटिव मार्क लगा था। रफेल का यहाँ उत्पादन का जिसको ठेका दे दिया है, वो रफेल का ठेका उसको दिया था जिसके पास में यानी बनाने का कोई एक्सपीरियंस नहीं था। और आपको पता है कि रफेल का सौदा किसने किया है? मोदी जी ने किया है। 500 करोड़ का रफेल 1600 करोड़ में कैसे खरीदा? और वो बोलते हैं कि उसके अंदर ऐसे ऐसे इक्विपमेंट लगे जिसकी वजह से कीमत बढ़ गई है। तो आप मुझे बताइए कि वहाँ की सीक्रेट एजेंसी ने जब उनके ऑडिट किया तो a one one euro, one million euro किसको ट्रांसफ़र हुए हिंदुस्तान में, इसका बताना चाहिए जवाब। तो ये ये जो बताते हैं इनके कथनी और करने में फ़र्क है। ये आरएसएस का मूल तत्व ज्ञान है कि बोलो एक करो दूसरा, इनको कोई मतलब नहीं है। ये हर चीज़ में ऐसा ही करते हैं। ये कह रहे हैं आपके समाज की भलाई के लिए, मगर भलाई ऑफिस किसके बने पंचतारांकित? तो बीजेपी के बने। नोटबंदी के बाद में किसका बने उन्नति हुई है? तो बीजेपी के कार्यालयों की उन्नति हुई है। आपको देश की उन्नति दिखाई दी है कहीं? नहीं दिखे। इन्होंने बोला था कि नोटबंदी हम इसलिए लाए हैं क्योंकि उससे आतंकवाद समाप्त हुआ, नक्सलवाद समाप्त होगा, काले पैसे समाप्त हुए। हो गए? कुछ नहीं हुआ ना। ये बोलते क्या है? अभी ये बता रहे हैं कि उससे दांत खाज खुजली मिटेगी। किसकी मिटेगी? भक्तों की मिटी होगी, हमारी भी मिट गई, मगर उससे कुछ हुआ नहीं है। जीएसटी से कुछ हुआ नहीं है, नोटबंदी से कुछ हुआ नहीं। 370 लाए, आतंकवाद समाप्त हो गया क्या? नहीं, उसका इफेक्ट 10-20 साल बाद पता चलेगा। और मैं पूछता हूँ कितने लोगों ने प्लॉट लिए वहाँ? घर के यहाँ तो घर बचाने के आ गई। और सरकारों में क्या फ़र्क था, कांग्रेस सरकार और ये सरकार में क्या फ़र्क है, मैं बता देता हूँ। 60 साल के पहले की सरकार, 70 साल की और अभी की सरकार में फ़र्क इतना ही है कि पहले हम सरकार से अपेक्षा करते थे, कि सरकार हमें दाम देगी, सरकार हमें पेंशन देगी, सरकार हमें इंक्रीमेंट देगी, सरकार हमें घर देगी, सरकार हमें अच्छे रास्ते देगी, सरकार हमें कुछ ना कुछ देगी। हम इसलिए आंदोलन करते थे। अब ये सरकार के सामने आंदोलन है, मेरे पैसे मत छीन लेना, मेरे घर मत छीन लेना, मेरी खेती मत छीन लेना, मेरे बच्चे मत छीन लेना, मेरे स्वतंत्रता मत छीन लेना। यही फ़र्क है इसमें दोनों में।
अ, मेरा आखिरी सवाल है कि कृषि कानून जो है एक एग्रीकल्चर सेक्टर जो है जीडीपी में बहुत बड़ा रोल हम अदा करता है एग्रीकल्चर सेक्टर। मतलब टू से थ्री परसेंट जो एग्रीकल्चर सेक्टर जो है टोटल जीडीपी में एग्रीकल्चर का रोल है। कृषि कानून आ रहे हैं उसके अगेंस्ट में पूरे लगभग अपोजिशन पार्टी भी उसके अगेंस्ट में है।
नहीं है,
कांग्रेस जो है उसके अगेंस्ट में है कृषि कानून कृषि कानून।
कोई पार्टियाँ नहीं है। अगर होती तो चुनाव में मुद्दा होता। हम नहीं जा सकते वहाँ, हम मीटिंगें नहीं कर सकते वहाँ किसान करके, क्योंकि जहाँ चुनाव होते वहाँ दूसरे लोगों को परमिशन नहीं देता इलेक्शन कमीशन, वहाँ का प्रशासन परमिशन नहीं देता, और कोरोना में तो बिल्कुल नहीं देगा। विरोधी पार्टी की जिम्मेवारी थी उस सारे पांचों प्रदेशों के इसमें बताइए किसने यहाँ किसान का मुद्दा उठाया। मोदी तो नहीं उठाएगा ना, विरोधी पार्टियों ने क्यों नहीं उठाया?
लेकिन वो कम्युनिस्टों ने हो चाहे कांग्रेस ने हो, अपने मैनिफेस्टो में ये बात क्यों नहीं रखी?
मैं, मुझे नहीं पता, उनके जवाब उनको पूछना चाहिए आपको, क्यों नहीं रखा? क्योंकि सबके लिए किसान ये अचार होता है, भोजन का अचार है, वो उनका मेन मुद्दा ही नहीं है। भोजन में जैसा अचार टेस्ट बदलने के लिए लिया जाता है, वैसा किसान हो गया हमारे देश में, और यही चल रहा है हमारे देश में किसानों के साथ। और किसान को भी मैं आग्रह करता हूँ कि आप अगर ईमानदार हो तो किसानी मुद्दों के लिए वोट देना शुरू कर दो। अगर आप वोट जाति और धर्म और भाषा और प्रांतवाद और पैसे से और दारू से देते होंगे तो आपको फसल के दाम मांगने का, किसान कानून मांगने का, बेहतरीन कानून मांगने का, बच्चों की शिक्षा और स्वास्थ्य मांगने का अधिकार आप खो देते हो।
आखिरी सवाल है मेरा, 20 अप्रैल को जो आप मनाने जा रहे हैं, इसका प्रारूप क्या है?
इसका प्रारूप है कि इस वक्त तो बाहर निकल नहीं सकते तो सोशल मीडिया पे हैशटैग चलाने से लेके जो मजदूर पैदल चले गए उनका ये सरकार ने कैसी मजा की है उसका, इन सरकार ने पीएम फंड जो इकट्ठा किया उसका अनअकाउंटेड पैसा किस बात में खर्चा हुआ आपको पता है? वेंटिलेशन में तीन कंपनियों को जो ठेका दिया था वेंटिलेटर बनाने के, तीनों कंपनियां अनसक्सेस हो गई, तो इसलिए वेंटिलेटर का शॉर्टेज है, पैसे चले गए हमारे, हजारों करोड़ रुपए जो इकट्ठा हुए वो सब समाप्त हो गए। इन्होंने रेल से यात्रा करने के लिए एक हज़ार करोड़ रखा था, किसी यात्री को इन्होंने हज़ार करोड़ में नहीं पहुंचाया, तो पैसा कहाँ गया? ये सब जो चल रहा है और जिसके कारण हमारे देश में भयानक अभी मंदी आने वाली है, भयानक बेरोजगारी आने वाली है, उसके विरोध में हम ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और वो प्रोटेस्ट उस दिन कर रहे हैं जिस दिन नेपो, हिटलर का जन्मदिन था, एडोल्फ हिटलर का जन्मदिन था। 20 अप्रैल उन्नीस सौ उनतालीस को उन्होंने राष्ट्र दिवस मनाया था और 45 में उनका अंत हो गया था। 30 अप्रैल 1945 को उनका अंत हो गया था। हम चाहते हैं कि बीजेपी शासन का और ये आरएसएस का अंत हो जाए।
ये थे हमारे साथ काकड़े जी जो किसान ब्रिगेड के नेता है, अपनी बात उन्होंने बेबाकी से रखी है और उनका कहना है कि 20 अप्रैल को वो प्रोटेस्ट कांग्रेस की जो नीति है या बीजेपी की जो नीति है उसके खिलाफ वो प्रोटेस्ट दिन मनाएंगे, क्योंकि उस दिन हिटलर ने जो है राष्ट्र राष्ट्र के नाम एक देश मन, राष्ट्र के नाम से मनाया था और उसका उसकी जो नीति थी वो देश के लिए घातक थी। वैसे भी बीजेपी और बीजेपी एवं मोदी साहब की नीति जो है वो देश के लिए बेहद बड़ा घातक है, ऐसा उनका आरोप है। कैमरामैन विकास के साथ सुजीत ठमके, Vidarbha TV, नागपुर।